नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इस ट्रेनिंग प्रोग्राम में। फ्रेंड्स, हम में से बहुत सारे लोग विदेश व्यापार करना चाहते हैं। हम में से बहुत सारे लोग अपने business में import और export शुरू करना चाहते हैं, लेकिन और केवल जानकारी के अभाव में वो ऐसा नहीं कर पाते हैं। तो फ्रेंड्स, आज के इस ट्रेनिंग प्रोग्राम में हम बात करेंगे how to start import and export, विदेश व्यापार कैसे शुरू किया जाए। दोस्तों, विदेश व्यापार से पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि कोई भी व्यक्ति यदि विदेश व्यापार के बारे में सोचता है तो उसके मन में बहुत सारे ऑब्स्टेकल्स होते हैं, बहुत सारी परेशानियां होती हैं, बहुत सारी आधी अधूरी जानकारी होती है, जिसकी वजह से कोई भी व्यक्ति सामान्यतः विदेश व्यापार करने का कदम नहीं उठा पाता। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि एक व्यक्ति तीन तरह से व्यापार सीखता है, या तो अपने पेरेंट्स को देखकर, या अपने कॉम्पिटिटर को देखकर, और या अपने अनुभव के माध्यम से परेशानियों को झेलते हुए धीरे-धीरे अपने अनुभव में वृद्धि करते हुए वह व्यक्ति business के करने के सिस्टम को समझता है। दुर्भाग्य की बात यह है कि हम में से बहुत सारे लोग केवल विदेश व्यापार इसलिए नहीं कर पाते क्योंकि उन्हें ऐसा लगता है कि मेरे लिंक में कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं है जो विदेश व्यापार करता हो। और यदि आपके लिंक में ऐसे व्यक्ति भी हैं जो विदेश व्यापार करते हैं, वो आपको आधी अधूरी जानकारी के माध्यम से आपको डरा देते हैं कि आप विदेश व्यापार नहीं कर सकते और ना ही अपने जीवन में विदेश व्यापार करने के लिए आपको प्रेरणा वो देते हैं। कई बार देखा गया है कि यदि आप किसी व्यक्ति से पूछें कि मुझे विदेश व्यापार करना है तो किस तरह का business मुझे करना चाहिए, तो जो व्यक्ति पहले से विदेश व्यापार करता है वो आपके मन में एक आशंका पैदा करता है कि अगर आपने अपने लाइफ में import export business नहीं किया तो हो सकता है कि जब आप विदेश व्यापार करें तो आपका पैसा डूब जाए। हम में से बहुत सारे लोग इस बात को समझ जाते हैं कि यदि मैंने विदेश व्यापार किया और मेरा पैसा डूब गया तो शायद मेरा business बंद होने की कगार पर आ जाएगा। इसके अलावा बहुत सारी ऐसी कंफ्यूजन्स होती हैं, बहुत सारे ऐसे पॉइंट्स होते हैं जिसको ऑब्स्टेकल के रूप में हम अपने माइंड में लेकर चलते हैं और ये सोचते हैं कि विदेश व्यापार करना बहुत ही मुश्किल है। सामान्यतः हम में से बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि विदेश व्यापार करने के लिए इंग्लिश का आना बहुत ज़्यादा आवश्यक है। दूसरा, कई बार जानकारी के अभाव में हमें ये पता नहीं होता कि विदेश व्यापार में पैसा कैसे रिकवर होता है और किस तरह से business में पैसा नहीं डूबता है। और तीसरी सबसे बड़ी समस्या, हम में से बहुत सारे लोग ये मानते हैं कि विदेश व्यापार में चाइना आज पूरे विश्व में विदेश व्यापार में अपना 37% export कर रहा है। ऐसे में हमारी कॉस्टिंग चाइनीज प्रोडक्ट की कॉस्टिंग को डिफीट नहीं कर पाती, इसीलिए विदेश व्यापार में हमारे भारतीय प्रोडक्ट की डिमांड बहुत अधिक नहीं होगी। तो एक एक करके हम स्टेप्स पर बात करते हैं और एक एक चीज पर गहनता से अध्ययन करते हैं कि यदि आप अपने जीवन में विदेश व्यापार करना चाहते हैं तो आपको इन महत्वपूर्ण बातों का ध्यान रखना होगा। सबसे पहली समस्या जो हम लोगों के दिमाग में होती है कि विदेश व्यापार में मेरा कोई भी इंफॉर्मेटिव ट्रेनिंग वीडियो मिस ना हो, इसके लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। हम पैसे को कैसे रिकवर करेंगे? भारत से किसी भी देश में व्यापार करते हैं तो यह व्यापार आपका और उस व्यापारी का नहीं होता, यह व्यापार तो आपकी देश का और उस व्यक्ति के देश का होता है। उदाहरण के लिए मान लीजिए आप दुबई में business करते हैं, दुबई में export करना चाहते हैं तो यह business भारत और दुबई के बीच में होता है। गवर्नमेंट ऑफ India ने पेमेंट रिकवरी के लिए बहुत बेहतरीन सिस्टम, इंफ्रास्ट्रक्चर और सेटअप तैयार किए हुए हैं। यदि हम विदेश व्यापार के नियमों को ठीक से समझ जाएं तो हम आसानी से ये बात समझ पाएंगे कि विदेश व्यापार में पैसा डूबने की संभावना न के बराबर होती है, और यदि होती भी है तो उसमें कहीं ना कहीं व्यापारी की कुछ छोटी-छोटी मिस्टेक्स होती हैं। तो विदेश व्यापार में पैसा नहीं डूबता, इस बात को बहुत बेहतरीन तरह से अपने मन में समझ लें कि विदेश व्यापार यदि आप करते हैं तो आपका पैसा बिल्कुल सुरक्षित होता है, बशर्ते आप विदेश व्यापार के कुछ नियमों को अपने जीवन में उतार लें। यदि आप इन नियमों का अनुकरण करते हैं तो आपके पैसे के डूबने की संभावना बिल्कुल समाप्त हो जाती है। दूसरी बहुत बड़ी समस्या का हम लोग सामना करते हैं, हम में से बहुत सारे व्यापारी ये मानते हैं कि मुझे इंग्लिश नहीं आती तो मैं इंटरनेशनल ट्रेड में किस तरह से डील करूंगा। आपको जान के आश्चर्य होगा कि पूरे विश्व में सबसे ज़्यादा अंग्रेजी भारत में बोली जाती है। बहुत सारे देशों में इंग्लिश नहीं बोली जाती, वे तो केवल अपनी मातृभाषा में व्यापार करते हैं। चाइना में चाइनीज लैंग्वेज बोली जाती है, रशिया में रशियन लैंग्वेज बोली जाती है और बहुत सारे देशों में उनके देश की मातृभाषा बोली जाती है। यदि व्यापार करते समय आप ऐसा सोचते हैं कि मुझे इंग्लिश नहीं आती तो ये मान के चलिए कि आप एक बहुत बड़ी गलतफहमी में जी रहे हैं। हमारे ही देश में, गुजरात में बहुत सारे ऐसे व्यापारी हैं जो इंग्लिश को तो छोड़िए, जिन्हें हिंदी लिखनी और पढ़नी नहीं आती, लेकिन पूरे विश्व में लगभग 500 से 1000 करोड़ का business वो import और export के माध्यम से करते हैं।
एक मारवाड़ी पूरे विश्व में व्यापार करता है, जबकि उसको इंग्लिश छोड़िए हिंदी का भी पूर्ण ज्ञान नहीं होता। मतलब यदि आप विदेश व्यापार करना चाहते हैं तो अपने माइंड से दूसरा ऑब्स्टेकल ज़रूर हटाएं कि इंग्लिश का ज्ञान होना बहुत ज़रूरी है। पूरे विश्व में सबसे ज़्यादा अंग्रेजी भारत में बोली जाती है और इसके साथ-साथ जिस देश से आप व्यापार करते हैं उसे भी इंग्लिश नहीं आती, वो अपनी लैंग्वेज में बात करता है, आप अपनी लैंग्वेज में बात करते हैं। इसलिए आप जिस भी देश के साथ व्यापार करना चाहते हैं, यदि आप अपनी मातृभाषा में बोलते हैं तो एक व्यक्ति जो ट्रांसलेटर के रूप में आपके साथ काम करता है वह आपकी बात को सुनकर और समझकर उनकी भाषा में कन्वर्ट करके वो सामने वाले ग्राहक के हिसाब से अपनी बात को कन्वर्ट कर देता है। ट्रांसलेटर एक ऐसा व्यक्ति होता है जो आपके लिए मीडिएटर का काम करता है और आपकी बात को उनकी भाषा में और उनकी बात को आपकी भाषा में कन्वर्ट करके व्यापार करने की स्थिति को बहुत ही ज़्यादा सरल बना देता है। तो friends, English is not a part of obstacle when you are trying to do import और export from any country of the world. और तीसरी सबसे बड़ी समस्या है कि यदि मैं विदेश व्यापार करना शुरू करूं तो मुझे बायर्स कैसे मिलेंगे, how to find out international buyer. ये भी एक बहुत बड़ी बाउंड्री हम लोगों के सामने होती है। आज इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का ज़माना है, मतलब आप चाहें तो देश के किसी भी कोने, किसी भी राज्य या किसी भी स्थान पर बैठ के विश्व के किसी भी देश के बाजार में अपना व्यापार कर सकते हैं। How to find international buyer एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जिसमें मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि यदि आप विदेश व्यापार करते हैं तो पूरे विश्व में किस तरह से ग्राहकों को ढूंढा जा सकता है। फ्रेंड्स, सबसे पहले अपना एक ईमेल आईडी बनाएं और उस ईमेल आईडी के माध्यम से अपने प्रोडक्ट बहुत सारे पोर्टल्स पर फ्री ऑफ कॉस्ट लिस्ट करें, जैसे इंडिया मार्ट डॉट कॉम। यदि आप इंडिया मार्ट डॉट कॉम पर अपने प्रोडक्ट को फ्री ऑफ कॉस्ट लिस्ट करते हैं और इंटरनेशनल लीड्स पर काम करना शुरू करते हैं तो पूरे विश्व से वो लोग जो भारत से व्यापार करना चाहते हैं, प्रोडक्ट्स खरीदना चाहते हैं, वो आपको बायर्स की तरह से डायरेक्ट कॉल करते हैं। India mart dot com, exporters India dot com वो दूसरा पोर्टल है जहां पर आप विदेश व्यापार करने के लिए बहुत सारे international buyers ढूंढ सकते हैं। इसके अलावा अलीबाबा डॉट कॉम एक ऐसा पोर्टल है जहां पर पूरे विश्व के बायर और सप्लायर एक ही स्थान पर आपको मिलते हैं। यदि आप अपनी कंपनी की पूरी इंफॉर्मेशन अलीबाबा डॉट कॉम पर अपलोड करते हैं तो बहुत ही जल्दी आपको बहुत सारे बायर्स कांटेक्ट करेंगे। इसके अलावा use social media, internet marketing and digital marketing to grow your business in abroad.
आज आप देश के किसी भी राज्य में हो, आप अपने घर बैठकर इंटरनेट के माध्यम से, Social Media के माध्यम से पूरे विश्व के बायर से, पूरे विश्व के सप्लायर से कांटेक्ट कर सकते हैं। यदि आप विदेश व्यापार में ग्राहक ढूंढना चाहते हैं तो आज भारत सरकार ने इसके लिए बहुत बेहतरीन इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप किया हुआ है। आप इंटरनेशनल ट्रेड एग्जीबिशन में पार्टिसिपेट करके भी पूरे विश्व से अलग-अलग बायर से कांटेक्ट कर सकते हैं। आप import और export की बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन को ज्वाइन करके डाटा शेयरिंग के माध्यम से उनसे डेटा ले सकते हैं, जिस पर आप कॉलिंग करके या उन लोगों को अपने प्रोडक्ट के बारे में जानकारी मेल करके भी बहुत सारे लोगों से कांटेक्ट कर सकते हैं। Friends, so always try to get the membership of import and export division related to your area और any government body like Chamber of Import and Export, and be a member of any government body like Import and Export Promotional Council of India. यदि आप Import Export Promotional Council of India की मेंबरशिप लेते हैं तो आपका नाम उस लिस्ट में शामिल हो जाता है जहां पर आप एक देश के इंपोर्टर या एक्सपोर्टर के रूप में बहुत सारे लोगों को कांटेक्ट कर सकते हैं। Try to participate in international exhibitions anywhere in the world so that you can easily find out international buyers. इसके अलावा you can use your direct contact to get the buyer in abroad. For example, यदि आपका कोई पर्सनल कॉन्टैक्ट विदेश में होता है तो आप अपने दोस्तों के माध्यम से या रिलेटिव के माध्यम से ये इंफॉर्मेशन ले सकते हैं कि वहां पर किस तरह के बायर अवेलेबल हैं और उनकी डिमांड क्या है, मार्केट में कौन-कौन से प्रोडक्ट की कितनी डिमांड होती है, कितना कंजम्पशन होता है। आप वो डेटा अपने पर्सनल लिंक के माध्यम से भी अपने फ्रेंड्स से मंगवा सकते हैं और इंफॉर्मेशन सेंडिंग के माध्यम से by sending bulk mail, by sending bulk SMS, by doing WhatsApp call, and there are different different method to be in touch with that buyer and supplier. साथ ही साथ देश व्यापार में आपको business करने के लिए हो सकता है पूंजी की मात्रा बहुत अधिक चाहिए हो, क्योंकि कोई भी व्यक्ति आपके ऑर्डर को फीड करने के लिए आपको लोन नहीं देता। लेकिन इंटरनेशनल ट्रेड में यदि आपको कोई भी बायर कोई ऑर्डर प्लेस करता है तो आप उस ऑर्डर परफॉर्मा के ऊपर बैंक ऑफ India से लोन ले सकते हैं, क्योंकि यहां पर पैसा लेटर ऑफ क्रेडिट के माध्यम से सिक्योर हो जाता है। तो आप विदेश व्यापार में बहुत अधिक पूंजी भी नहीं लगती। फॉर एग्जाम्पल, यदि आप किसी भी प्रोडक्ट को export करना चाहते हैं तो बहुत सारे लोगों से सैंपल कलेक्शन करके उसकी डिमांड ये चेक करके कि किस प्रोडक्ट की डिमांड किस देश में सबसे अधिक है, उस देश के ऑर्डर रिसीव करके आप उस ऑर्डर परफॉर्मा के माध्यम से बैंक से भी लोन ले सकते हैं और क्रेडिट फंडिंग भी ले सकते हैं। उस फंडिंग के माध्यम से जब वो आपको ऑर्डर प्लेस करे तो उस ऑर्डर पर 50 परसेंट ऑन ऑर्डर ले सकते हैं और rest payment letter of credit के माध्यम से आपको बाद में भी मिल सकती है। यदि आप सही तरीके से सावधानी बरतें तो आपके पैसे के डूबने की संभावना बहुत ही कम हो जाती है और ज़्यादातर पैसा डूबने की संभावना खत्म हो जाती है। अगले ट्रेनिंग प्रोग्राम में हम बात करेंगे कि इंटरनेशनल बायर ढूंढने से पहले यदि आप अपनी कंपनी को फॉर्म करना चाहते हैं, इंटरनेशनल ट्रेड करना चाहते हैं, तो कौन-कौन से सर्टिफिकेशन, कौन-कौन से डॉक्यूमेंटेशन और कौन-कौन से प्रोसीजर को आपको फॉलो करना होगा ताकि आप विदेश व्यापार कर सकें। कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट अवश्य लिखें, क्योंकि जिस व्यक्ति का कमेंट मुझे पसंद आता है मैं अगले ट्रेनिंग प्रोग्राम में उसको इनवाइट करता हूं।